नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आज आप देख रहे हैं साहित्य की एक झलक सीरीज 25। और चलिए शुरू करते हैं। वैसे साहित्य की एक झलक सीरीज 24 जो कल आप लोगों को दिया गया था, उसमें जल्दबाजी में जन्मकाल के अनुसार किसका जन्म बाद में हुआ, जो ये वाला प्रश्न था, शायद प्रश्न संख्या 14 या 16 ऐसे कुछ था, जिसमें गलती से सूरदास हो गया था, उसका उत्तर होगा तुलसीदास, उसको सही कर लीजिएगा आप लोग। और एक वर्णमाला से प्रश्न था, उसे भी सही कर लीजिएगा। तो दो प्रश्न थे, उन्हें सही कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं साहित्य की एक झलक 25। और जो हमारे नए मेंबर्स हैं जिनका एडमिशन अभी कल हुआ है, वो ध्यान दें। विवेक, अमित, पूजा, आरती, मोहन, मैथिली, अंचल, सुनील, ये लोग ज़रूर ध्यान दें कि जो आपको वीडियो लेक्चर उपलब्ध कराया जा रहा है, जो पीडीएफ उपलब्ध कराया जा रहा है, पीडीएफ पढ़ते रहें, वीडियो लेक्चर ज़रूर देखें। लेक्चर में बहुत सारी चीज़ें नहीं होती हैं, उन्हें अलग से बताया जाता है, उस पर ज़रूर गौर करें। और आज आप लोगों को आप देखेंगे कि अमृत राय की जो चिट्ठी पत्री है उस पर लेक्चर आप लोगों को मिलेगा। सुधिया उस चंदन के वन की जो विष्णुकांत शास्त्री का है, उस पर लेक्चर मिलेगा। और अज्ञेय का अरे यायावर रहेगा याद, तो तीन रचनाएं हैं। सुधिया उस चंदन के वन की जो संस्मरण है उसमें कौन कौन से संस्मरण संकलित हैं उनकी बात की गई है। शायद वहाँ ऊपर जो स्क्रीन पर लगा है उस पर आत्मकथा लिख गया है, उसको सही कर लीजिएगा। तो यह संस्मरण सुधिया उस चंदन के वन की जो है, तो इस पर आपको वीडियो लेक्चर मिलेगा। साहित्य की एक झलक सीरीज 25 है। आइए देखते हैं। सुबह ही पीडीएफ आप लोगों को उपलब्ध करा दिया गया है। यदि आप नए हैं, चैनल पर देख रहे हैं सुधिया उस साहित्य की एक झलक 25, अगर आपको भी ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे नंबर पर, यहाँ पर नंबर लिख लीजिए आप, अस्सी लिख लीजिए, अस्सी बावन, अस्सी बावन अट्ठावन, अस्सी बावन अट्ठावन चार डबल जीरो चार, इस नंबर पर आप साहित्य की एक झलक लिख कर भेज दें तो आपको भी यह पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। आप जिस जिस दिन से ऐड होंगे, जैसे आज आपने भेजा तो आज ही से साहित्य की एक झलक आपको मिलेगी, ऐसा नहीं है कि पहले का आपको मिल जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखें। पहले के लिए जो वीडियो पड़ा है वो वीडियो देखें। और यदि आप पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे इस नंबर पर फ़ोन करके या व्हाट्सएप करके फ़ीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं साहित्य की एक झलक सीरीज 25। इस नंबर का आप स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप मैसेज कर सकें साहित्य की एक झलक के लिए। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा या नंबर लिख लिया होगा। ना स्क्रीनशॉट लीजिए तो वीडियो को रोक कर ये नंबर लिख सकते हैं आप। चलिए शुरू करते हैं। चौरासी वैष्णवन की वार्ता किसकी रचना है? आज बहुत ही साधारण प्रश्न है।
चौरासी वैष्णवन की वार्ता किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, गोकुलनाथ। जन्मकाल के अनुसार किसका क्रम बाद में होगा? किसका क्रम बाद में होगा? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, हजारी प्रसाद द्विवेदी का बाद में होगा, क्योंकि इनका 1907 है, सबसे बाद में है। और फिर उससे पहले रामचंद्र शुक्ल का है, फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी का है, रामकुमार वर्मा तो 1905 में है, ध्यान रखना। दिक्कत आपको हो सकती है हजारी प्रसाद द्विवेदी और रामकुमार वर्मा में, तो इन्हें ध्यान रखिएगा। मिश्र बंधुओं में कौन शामिल नहीं है? सुखदेव बिहारी, कृष्ण बिहारी, श्याम बिहारी, गणेश बिहारी। तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, कृष्ण बिहारी। कुछ ऐसी किताबें हैं जहां पर आप देखेंगे तो वहां पर आपको कृष्ण बिहारी लिखा मिल जाएगा, लेकिन ध्यान रहे कृष्ण बिहारी नहीं, सुखदेव बिहारी आपको मिलेंगे, श्याम बिहारी मिलेंगे और गणेश बिहारी मिलेंगे। तो इस पर आधारित कई बार परीक्षा में प्रश्न भी पूछा गया है, इसलिए ज़रूर ध्यान रखें। मिश्र बंधु में कौन शामिल नहीं है या मिश्र बंधु कौन कौन है, तो इसे आपको ज़रूर ध्यान रखना है मिश्र बंधु का। मिश्र बंधु से अक्सर परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, इसीलिए मैंने कहा कि जो मिश्र बंधु हैं कौन कौन से हैं उनका नाम जरूर आपको बता दें। गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी, ये तीन भाई हैं मिश्र बंधु। इसमें कृष्ण बिहारी नहीं है, ध्यान रखना, मैं बार बार कह रहा हूँ, और इन पर प्रश्न पूछा जाता है। गार्सा तासी ने हिंदुस्तानी साहित्य का इतिहास किस भाषा में लिखा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, फ्रांसीसी में लिखा है। आज बहुत ज़्यादा चीज़ें समझाने की नहीं, बहुत, बहुत साधारण प्रश्न है। हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की लोकप्रिय पद्धति कौन सी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, विधेयवादी पद्धति है। किसी भी साहित्य के इतिहास को समझने के लिए उससे संबंधित जातीय परंपराओं, राष्ट्रीय और सामाजिक वातावरण एवं सामयिक परिस्थितियों का अध्ययन विश्लेषण आवश्यक है। उपरोक्त कथन किस पद्धति के संदर्भ में कहा गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, विधेयवादी पद्धति। हिंदी साहित्य का मौखिक इतिहास किसने लिखा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, मौखिक इतिहास लिखा है डॉक्टर नीलाभ ने। तांबा तुम्बा ये दुई सांचा, राजा ही दे जोगी ऊंचा, उपरोक्त कथन या पंक्ति किसकी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, चरपटनाथ या चरपटीनाथ। निम्न में से बेमेल जोड़ा कौन सा है? जाति अजाति विवाह अधम उत्तम का पारक विद्यापति, का तरुवर पंच विडाल हेमचंद्र, राम कहा सरी एह सोहंती स्वयंभू, अवधु मन चंगा तो कठौती में गंगा गोरखनाथ। देखिए, अवधु मन चंगा तो कठौती में गंगा, ये गोरखनाथ ने भी कहा है, ध्यान रखना।
ध्यान रखना इस चीज़ को, बाद में यह ना कहना कि सर रैदास ने कहा है, गोरखनाथ ने भी कहा है, इसलिए इसको मैं यहाँ पर सही मान रहा हूँ कि यहाँ पर गोरखनाथ ने भी कहा है। गोरखबानी अगर पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको ये मिलेगा। तो यहाँ पर उत्तर जो होगा असत्य होगा, वो हो जाएगा बी। ये लुईपा का कथन है, हेमचंद्र का नहीं है। किस रासो ग्रंथ का संबंध विग्रहराज चतुर्थ से है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, वीसल देव रासो। इस छोटी सी पुस्तक को ऐसे वीर का रासो कहना खटकता है, यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस रासो काव्य के लिए लिखा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, वीसल देव रासो के लिए लिखा है। विद्यापति ने कीर्तिलता की रचना अवहट्ट भाषा में की है, यहाँ अवहट्ट का अर्थ क्या होगा? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, मैथिली मैथिली युक्त विकसित अपभ्रंश। यहाँ पर यानी विद्यापति की कीर्तिलता के बारे में मैं पूछ रहा हूँ, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अयोध्या के राजा भरत और तक्षशिला के राजा बाहुबली को लेकर किस जैन कवि ने चरित्र काव्य लिखा है? तो भरतेश्वर बाहुबली रास, आपने सुना होगा। उत्तर हो जाएगा बी, शालिभद्र सूरी। किस सिद्ध से प्रभावित होकर उड़ीसा के राजा और मंत्री ने शिष्यता ग्रहण कर ली थी? तो आपका उत्तर हो जाएगा लुईपा। भक्ति आंदोलन के पूर्व सबसे शक्तिशाली धार्मिक आंदोलन गोरखनाथ का भक्ति मार्ग ही था। गोरखनाथ अपने युग के सबसे बड़े नेता थे, यह कथन किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। आज के बहुत ही साधारण प्रश्न है। काव्यशास्त्र के प्रसिद्ध कश्मीरी आचार्य अभिनव गुप्त ने अपने तंत्रालोक में किसकी वंदना की है? तो किसकी वंदना की है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, मत्स्येंद्रनाथ की वंदना की है। रामचंद्र शुक्ल ने चौरासी सिद्धों के अंतर्गत इसमें से किसे योगिनी के रूप में उल्लेखित नहीं किया है? यानी तीन इसमें योगिनी है और एक योगिनी का उल्लेख किसमें किस रामचंद्र शुक्ल ने नहीं किया है। तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, कपाल का। बाकी मणि, मणिभद्रपा, कनकलपा और लक्ष्मीकारा का उल्लेख किया गया है, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चौरासी सिद्धों में कपालिका का उल्लेख नहीं किया है योगिनी के रूप में। पंजाब में नमक के पहाड़ों के बीच बना बालनाथ का टीला नामक धार्मिक स्थल किससे संबंधित है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बालनाथ का जो टीला है वो नाथों से संबंधित है। बालनाथ का टीला किस ग्रंथ में वर्णित है? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी। जब आप पद्मावत पढ़ेंगे तो उसमें आपको बालनाथ का टीला मिलेगा। किस साहित्य में सबसे अधिक चरित काव्य लिखे गए हैं? तो आपका उत्तर हो जाएगा जैन साहित्य में सबसे अधिक चरित काव्य लिखे गए हैं। कौन सी रचना स्वयंभू की नहीं है? तो आपका उत्तर हो जाएगा नई कुमार चरियु स्वयंभू की नहीं है, बाकी पौम चरियु है, स्वयंभू छंद है, रिठड़ेम चरियु है, ये सारा आप देखेंगे तो स्वयंभू की रचना है। हाँ, अभी क्लास हो रही, क्लास के बाद बात करते हैं आपसे।
अगला प्रश्न देखें, निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? प्रश्न संख्या 22 देखें। पृथ्वी चंद कृत मातृका प्रथमा छरादोहरा प्रथम वावनी का काव्य है। बांकीदास के सुकवि कुकवि बतीसी में सर्वप्रथम डिंगल का प्रयोग किया गया। हिंदी में दोहा चौपाई शैली में भगवत गीता का अनुवाद सर्वप्रथम हरिभद्र सूरी ने किया। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा सी, हरिभद्र सूरी ने नहीं किया है। बाईस का उत्तर आपका सी हो जाएगा। जगत सुंदरी प्रयोगशाला एक वैदिक ग्रंथ है जिसके लेखक अज्ञात हैं। जिस रहस्यवाद का आधार योग है वह साधनात्मक रहस्यवाद है और जिसका आधार भक्ति या सूफी प्रेम सिद्धांत है वह भावात्मक रहस्यवाद है। यह कथन किसका होगा? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। कबीर के यहाँ निरुपाधि ब्रह्म, सोपाधि ईश्वर व सर्ववाद का निरूपण मिलता है। उपरोक्त कथन किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है। निम्न में से किस रचना के प्रारंभ में शेरशाह की प्रशंसा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, पद्मावत। भक्ति आंदोलन एक जातीय और जनवादी आंदोलन है, यह मत किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, रामविलास शर्मा। भक्ति काल को लोक जागरण काल किसने कहा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भक्ति काल को लोक जागरण काल कहा है। तो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें बताई जा रही हैं उस पर ज़रूर गौर करें। वैसे मैंने आपको बता दिया कि आज निराला के पत्र, सुधिया उस चंदन के वन की, अरे यायावर रहेगा याद, ये सारी चीज़ें आप लोगों को उपलब्ध कराई जाएंगी। ये सारी चीज़ें दी गई हैं। अगर आपने सुधिया उस चंदन के वन की पढ़ा है तो ज़रा बताएं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा कि सुधिया उस चंदन के वन की जो संस्मरण है उसका प्रकाशन वर्ष क्या है, उसका प्रकाशन वर्ष क्या है, कितने लोग बताएंगे, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दूसरा प्रश्न, जो चिट्ठी पत्री दी गई है प्रेमचंद की चिट्ठी पत्री, उसका प्रकाशन वर्ष क्या है? प्रेमचंद चिट्ठी पत्री का जो भाग एक है, भाग एक में कुल कितने पत्र संकलित हैं और भाग दो में कुल कितने पत्र संकलित हैं? तो देखते हैं, ये दो तीन जो प्रश्न है, ये सारी चीज़ें आज की लाइव कक्षा में भी कराई जाएंगी कि चिट्ठी पत्री भाग दो में कितने लोगों के साथ पत्र व्यवहार है, या किसके साथ सबसे अधिक पत्र व्यवहार है, या भाग दो में कितने पत्र हैं, भाग तीन में, भाग एक में कितने पत्र हैं, या भाग एक में जो पत्रों का संकलन है वो दयानारायण निगम और मुंशी प्रेमचंद के बीच कब से कब तक का है, कब प्रारंभ हुआ था, ये सारी चीज़ें कराई जाएंगी। और ऐसे ही सुधिया उस चंदन के वन की में आप देखेंगे तो खंड खंड फिर भी अखंड जो है उस अध्याय में किसके किसके पंक्तियों का उल्लेख है, या कृपा की प्रतीक्षा नहीं समीक्षा करने का अभ्यास करो, किस संस्मरण में कहा गया है, या क्रोध नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्रोध का अर्थ ही है काम सुखम रोधात, अर्थात का रूपी सुख का जो सो रोध करे, जिसमें रुकावट डाले, वही क्रोध है। जिस पर क्रोध आता है उसे तो वो बाद में जलाता है, पहले क्रोध करने वाले को ही जला देता है। यह कथन सुधिया उस चंदन के वन की में किस अध्याय में है? तो इस तरीके जो महत्वपूर्ण कथन है वो एक एक कथन आप लोगों को डिस्क्रिप्टिव वीडियो लेक्चर में कराए जाते हैं और उन पर जो आधारित प्रश्न होता है रात में नौ बजे लाइव कक्षा में कराया जाता है। जैसे सुधिया उस चंदन के वन की में आप देखेंगे कि एक और भी बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है कि जाति कोई हो उसमें आत्मा एक है, चाहे मजहब कोई हो उसमें आत्मा एक है, चाहे प्रांत कोई हो उसमें भारत एक है, चाहे राष्ट्र कोई हो उसमें विश्व एक है। राग द्वेष की अत्यांतिक निवृत्ति के लिए तत्व ज्ञान से बढ़कर कोई ज्ञान नहीं है। ये सुधिया उस चंदन के वन की किस अध्याय में है, ये जो महत्वपूर्ण कथन है। तो इस तरह सुधिया उस चंदन के वन की जो पंक्ति है, ये पंक्ति किसकी है? तो इस तरीके से बहुत सारे जो महत्वपूर्ण कथन हैं या जो प्रश्न बन सकते हैं वो सारी लाइव कक्षा में कराई जाती है। यदि आप भी जुड़ना चाहें तो मैंने पहले ही आपको नंबर दे रखा है, नंबर बता रखा है कि अस्सी बावन अट्ठावन चार डबल जीरो चार, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके फ़ीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। और साहित्य की एक झलक जो सीरीज चल रही है वो कल से अल्टरनेट होगी, यानी एक दिन छोड़कर एक। आज पच्चीसवीं सीरीज है, कल साहित्य की एक झलक नहीं होगी, फिर परसों छब्बीसवीं होगी। तो इस तरीके से एक एक दिन छोड़कर अब साहित्य की एक झलक मिलेगा। तो प्रश्न संख्या सत्ताईस आपने देख ही लिया, प्रश्न संख्या अट्ठाईस की ओर बढ़ते हैं। भक्ति आंदोलन भारतीय चिंतनधारा का स्वाभाविक विकास है, यह मत किसका है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। द्वैतवाद किसका मत है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, द्वैतवाद मध्वाचार्य का है। संप्रदाय उनके प्रवर्तकों का बेमेल जोड़ा कौन सा है? कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। महापुरुषीय संप्रदाय, रामानंद उद्धति संप्रदाय, सहजानंद रसिक संप्रदाय, अग्रदास स्वसुखी संप्रदाय, रामचरण दास। तो इसमें से वेमेल जोड़ा ए हो जाएगा। संत काव्यधारा, संत काव्यधारा यानी ज्ञानाश्रयी शाखा को किसने संत काव्य नाम नहीं दिया है? ध्यान देना, किसने नाम नहीं दिया है, यानी तीन लोगों ने संत काव्यधारा को ज्ञानाश्रयी शाखा कहा है, लेकिन इनमें से एक ऐसे हैं जिन्होंने संत काव्यधारा को ज्ञानाश्रयी शाखा नहीं निर्गुण शाखा कहा है, और वो हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। निम्न में से किसने निर्गुण काव्यधारा का प्रथम कवि कबीर को नहीं माना? यानी इनमें से तीन लोगों ने निर्गुण काव्यधारा का प्रथम कवि कबीर को माना है, लेकिन एक ऐसे हैं जिन्होंने निर्गुण काव्यधारा का पहला कवि कबीर को न मानकर रामदेव, नामदेव को माना है, और नामदेव को मानने वाले कौन हैं? तो वो हैं रामकुमार वर्मा।
संत नामदेव की पदावली का संपादन किसने किया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, भगीरथ मिश्र ने किया है। दादू ग्रंथावली का संपादन किसने किया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, परशुराम चतुर्वेदी ने किया दादू ग्रंथावली का संपादन। अगला प्रश्न देखें, निम्न में से कौन रामानंद के शिष्य नहीं थे? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, जो रज्जब थे ये रामानंद के शिष्य नहीं थे, बाकी धन्ना, पीपा, सेन ये सभी लोग रामानंद के शिष्य थे। जन्मकाल के अनुसार किसका जन्म बाद में आता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, हरिदास निरंजनी का बाद में आता है। जन्मकाल के अनुसार किसका जन्म बाद में आता है? देखिए प्रश्न संख्या जो सैंतीस है इसमें कहीं कहीं पर आपको मतभेद मिलेगा। एक बार परीक्षा में पूछा गया है, जो एक क्रम से दिए गए थे लाल दास, दादू दयाल, मलूक दास, सुंदर दास, तो उसका क्रम जो दिया गया था परीक्षा में वो गलत था, जबकि अंतिम यहाँ पर सुंदरदास हैं। निम्न में से कौन सी रचना दोहा चौपाई में ना होकर बरवै चौपाई में लिखी गई है? तो आपका उत्तर होगा ए, अनुराग बांसुरी दोहा चौपाई में नहीं बल्कि बरवै चौपाई में है। निम्न में से कौन सी रचना ब्रज भाषा में है? तो आपका उत्तर हो जाएगा रूप मंजरी जो नंददास की है, यह ब्रज भाषा में है। पद्मावत में परमात्मा का प्रतीक, यानी परमात्मा का प्रतीक श्रद्धा सात्विक बुद्धि है, कौन है? प्रश्न संख्या चालीस, तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, पद्मावती। सोमा और रंभा किस रचना में नायक नायिका हैं? प्रश्न संख्या इकतालीस देखें तो आपका उत्तर हो जाएगा रस रतन। रस रतन जो रचना है इसमें सोमा और रंभा नायक नायिका हैं, प्रश्न संख्या इकतालीस में। तुलसीदास को उत्प्रेक्षाओं का बादशाह किसने कहा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा उत्प्रेक्षाओं का बादशाह उदय भानु सिंह ने कहा है। तुलसीदास को मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति किसने कहा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा गोल्ड इस, स्मिथ ने कहा है। केशवदास को किसने क्या कहा है का सत्य विकल्प कौन सा है? प्रश्न संख्या चौवालीस देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोर्ट का कवि विजयपाल सिंह ने कहा है, प्राकृत कवि तुलसीदास ने कहा है, कठिन काव्य का प्रेत रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन तीनों सही हैं। सीतायन रचना किसकी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा रामप्रिय शरणदास की रचना है सीतायन। निम्न में से कौन विट्ठलनाथ के शिष्य हैं? तो आपका उत्तर हो जाएगा छीत स्वामी। सूरदास को किसने स्त्री चरित्र का विशाल काव्य कहा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, हजारी प्रसाद द्विवेदी। निम्न में से कौन सी रचना रसखान की नहीं है? तो रागमाला रसखान की नहीं, बाकी दानलीला रसखान की है, अष्टायाम रसखान की है, प्रेमवाटिका रसखान की है, तो कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर आपका उत्तर बी होगा। निम्न में से कौन सी रचना रहीम की नहीं है?
तो आपका उत्तर हो जाएगा नाममाला रहीम की रचना नहीं है, बाकी दोहावली है, मदनाष्टक है, नगर शोभा है, ये सब रहीम की रचनाएं हैं। कबहू न करते बंदगी दुनिया में भूले, आसमान को ताकते घोड़े चढ़ फूले, उपरोक्त पंक्ति किसकी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी मलूक दास। आज का बहुत ही साधारण प्रश्न था, आज के प्रश्न में बहुत ज़्यादा कुछ समझाने वाला नहीं था, इसीलिए हमने सीधे उत्तर बताते हुए 18 से 20 मिनट में आप लोगों को इसका उत्तर बता दिया है। कई लोग पूछते हैं सर, सर साहित्य की एक झलक का उत्तर कहाँ मिलेगा? भाई साहित्य की एक झलक पीडीएफ आपको पहले ही उपलब्ध करा दी गई है। पीडीएफ में लिखा हुआ है सीरीज नंबर, जैसे आज के सीरीज में लिखा है 25 साहित्य की एक झलक, ऐसे वीडियो में लिखा होता है 25 साहित्य की एक झलक। तो आप 25 वाले सीरीज में देखिए, आपको उत्तर मिल जाएगा। बाकी पेड बैच वाले ध्यान दें, आज आपको पीडीएफ जो दिया गया, चिट्ठी पत्री का पीडीएफ दिया गया, सुधिया उस चंदन के वन की पीडीएफ दिया गया, अरे आयावर रहेगा याद का दिया गया, और कल इसी पर वीडियो लेक्चर भी मिलेगा, रात में लाइव क्लास भी होगी। और कल होगा चीड़ों पर चांदनी, अकेला मेला और मेरी तिब्बत यात्रा। ध्यान रहे, मेरी तिब्बत यात्रा, अकेला मेला, चीड़ों पर चांदनी, ये कल आपको मिलेगा। तीन दिन और है, तीन दिन में ये आपका इकाई समाप्त हो जाएगा। और उसके बाद एकदम प्रारंभ से हम लोग होंगे, पढ़ेंगे हिंदी भाषा का इतिहास से। भाई बहुत सारे लोग हमारे ऐसे मेंबर्स हैं जो इंतज़ार कर रहे हैं, लगातार फ़ोन आ रहा है कि सर प्रारंभ से कब पढ़ाएंगे। भाई प्रारंभ से और दो दिन इंतज़ार करिए, प्रारंभ से आपको मिल जाएगा। लेकिन जितना समय आप इंतज़ार करोगे उससे अच्छा है जुड़ जाने में। भाई जब से आप जुड़ोगे, जितना ज़्यादा समय दोगे उतना आप लोगों के लिए ही तो बेहतर होगा। अगर आप जुड़ेंगे तो आप खुद देखिए, आज आपको चिट्ठी पत्री मिल जाएगी, चिट्ठी पत्री मिल जाएगी, सुधिया की उस चंदन के वन की मिल जाएगी, अरे आयावर रहेगा याद मिल जाएगा, और आगे जब आप फिर से पढ़ेंगे तो आपका रिवीजन हो जाएगा। तो आप जितना समय दोगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। बाकी आप खुद निर्णय कर सकते हैं। हम लोग फिर मिलेंगे साहित्य की एक झलक सीरीज 26 में, कल नहीं परसों, ध्यान रखिएगा अल्टरनेट होगा, कल नहीं परसों मिलेंगे।